हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Katoch's Kitchen में, जहां बनती हैं हेल्दी और टेस्टी recipes. तो आज मैं आपके लिए लेके आया हूं विंटर की एक बहुत ही स्पेशल रेसिपी tomato soup. तो अब चलिए देख लेते हैं पहले इसके इंग्रेडिएंट्स। यहाँ मैंने लिया है एक प्याज, दो लहसुन और साथ लिया है मैंने दो हरी मिर्च। मिर्च की क्वांटिटी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम ज़्यादा कर सकते हैं। साथ ही मैंने लिया है एक अदरक का पीस और तीन टमाटर। साथ ही मैंने लिए हैं दो चम्मच कॉर्नफ्लावर के। अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर ना हो तो आप मैदे का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। तो इन सब्जियों को मैंने अच्छे से चॉप कर लिया है। सबसे पहले मैंने प्याज को इस तरह चॉप किया है, देन लहसुन को इस तरह चॉप कर लिया है, हरी मिर्च को चॉप कर लिया है, अदरक को चॉप कर लिया है और टमाटर को भी चॉप कर लिया है। तो चलिए अब चलते हैं कुकिंग प्रोसेस की ओर। ले कढ़ाई, इसमें ऐड कर दे रिफाइंड ऑयल। यहाँ आपको सरसों के तेल का बिल्कुल भी इस्तेमाल नहीं करना है। जैसे ही आपका ऑयल गर्म हो जाए इसमें हम ऐड करेंगे जीरा। साथ ही मैंने ऐड किया है एक पीस दालचीनी का, दो से तीन तेज़पत्ता, एक लौंग, तीन से चार काली मिर्च। इन्हें हम अच्छे से पका लेंगे। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। जैसे ही पक जाए मैं यहाँ ऐड कर दूंगा लहसुन। लहसुन जो है अर्थराइटिस जैसी प्रॉब्लम्स के लिए काफ़ी लाभदायक होता है और सर्दियों में इस तरह की प्रॉब्लम्स बढ़ जाती हैं, इसलिए ये आपके लिए काफ़ी हेल्दी है। इसके साथ ही मैं यहाँ ऐड कर दूंगा अदरक। अदरक को भी हम लहसुन के साथ अच्छे से पका लेंगे। साथ ही मैं ऐड कर दूंगा हरी मिर्च। यहाँ पे आप हरी मिर्च का ही इस्तेमाल करें, लाल मिर्च का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। इन्हें अच्छे से पका लेंगे। जैसे ही पक जाएँ तो मैं यहाँ ऐड कर दूंगा हमारे प्याज। प्याज की क्वांटिटी आपको बहुत ज़्यादा नहीं लेनी है। यहाँ पे मैंने एक ही प्याज लिया है। प्याज को भी हमें अच्छे से पका लेना है। जब तक कि प्याज ट्रांसपेरेंट ना हो जाए हमें इसे पकाना है। जैसे ही प्याज ट्रांसपेरेंट हो जाएगा हम यहाँ ऐड कर देंगे हमारे टमाटर। टमाटर को अच्छे से इन सबके साथ अच्छे से पका लें। इस स्टेज पर हम यहाँ ऐड कर देंगे थोड़ा सा नमक और इसको अच्छे से प्याज टमाटर में मिक्स कर लेंगे। नमक डालने से आपके प्याज टमाटर जो है वो थोड़ा जल्दी पक जाएंगे। इन्हें कुछ देर हम ढककर पका लेंगे। दो से तीन मिनट ढककर पकाने के बाद आप देख सकते हैं इनमें से ऑयल जो है रिलीज़ होना स्टार्ट हो चुका है। इस स्टेज पर हम अपने स्पैचुला की हेल्प से टमाटर प्याज को थोड़ा प्रेस करते हुए अच्छे से मैश कर लेंगे। इन्हें ज़ोर से प्रेस करते हुए मैं अच्छे से मैश कर लें। इस स्टेज पर मैं यहाँ पे आधे गिलास के करीब पानी ऐड कर दूंगा। अगर आपके पास हमारे चैनल के लिए किसी भी तरह का कोई सजेशन हो, कुछ रिकमेंडेशन हो, तो आप उसे हमारे साथ हमारे कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करिएगा। बाकी आपने अभी तक जो हमारे चैनल को जो भी अपना सपोर्ट दिया है उसके लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। तो इस तरह से इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इस स्टेज पर जो हमने इसमें खड़े मसाले डाले थे जैसे कि दालचीनी और तेज़पत्ता, उन्हें हम निकाल कर फेंक देंगे।
अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और वीडियो को अपने रिलेटिव्स और फ्रेंड के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। इस स्टेज पर अब मैं तेज़पत्ता भी यहाँ से निकाल दूंगा, क्योंकि हमारे जो खड़े मसाले थे उनका फ्लेवर ऑलरेडी हमारे soup में आ चुका है, इसलिए अब हम उन्हें निकाल देंगे। अगर आप चाहते हैं कि हम आपके लिए कोई और रेसिपी भी बनाकर लाएं तो मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप हमारे कमेंट सेक्शन में जाएं और वहां पर जो भी आप रेसिपी है जो आप चाहते हैं कि हम आपके लिए बनाकर लाएं, आप उसको मेंशन करिएगा। हम पूरी कोशिश करेंगे कि जल्द से जल्द वो रेसिपी आपके लिए बनाकर लाएँ। तो इस स्टेज पर मैं अच्छे से इसको हिलाते हुए इसको अच्छे से पका लूँगा। कोशिश करूँगा कि जो हमारे प्याज टमाटर हैं, अदरक लहसुन है, उनको मैं थोड़ा सा मैश कर लूँ। धीरे धीरे आप देखेंगे आपका soup का जो है गाढ़ा होना स्टार्ट हो जाएगा। जैसे ही गाढ़ा हो जाएगा हम इसका गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे और मिक्सी में इसका एक स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। तो आप देख सकते हैं किस तरह की कंसिस्टेंसी soup में आ चुकी है। तो हमारे ये अच्छे से रेडी हो चुका है। इस स्टेज पर मैं गैस का फ्लेम ऑफ कर दूंगा और इसको एक मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लूँगा। तो इस तरह से मैंने इसे मिक्सी जार में ट्रांसफ़र कर लिया है। आधा गिलास पानी का मैंने पहले ही ऐड किया था और एक गिलास पानी का मैं यहाँ ऐड कर दूँगा। इसे मिक्सी में चलाकर कुछ इस तरह का हम स्मूथ पेस्ट बना लेंगे। इस स्टेज पर मैं लूँगा एक बर्तन, साथ लूँगा एक स्टेनर और जो हमने ये टमाटर प्याज का जो स्मूथ पेस्ट बनाया है इसको इससे फ़िल्टर कर लूँगा। तो आपको भी soup बनाने के लिए कुछ इस तरह से इसको फ़िल्टर करना है। इससे क्या होगा कि आपके जो टमाटर और प्याज के जो छिलके हैं, जो फाइबर हैं, वो इससे फ़िल्टर ऑफ हो जाएंगे। इसको अच्छे से चलाते हुए आपको फ़िल्टर करना है, क्योंकि बहुत सा आपका soup के लिए पेस्ट होगा जो इसके अंदर रह रहा होगा, जो आपके स्टेनर को ब्लॉक कर रहा होगा। आप चम्मच या स्पैचुला की हेल्प से उसको किनारे करते हुए इस तरह से अच्छे से फ़िल्टर ऑफ कर लें। तो इस तरह से जो बची हुई चीज़ है मैं इसको फेंक दूंगा और इस पेस्ट को यूज़ करूंगा। तो अब चलते हैं हमारे नेक्स्ट स्टेप की ओर। ले कढ़ाई, इसमें ऐड करें थोड़ा सा रिफाइंड ऑयल, साथ ही मैं यहाँ ऐड करूँगा एक चम्मच के करीब बटर। अगर आपको भी tomato soup पसंद है तो हमारे वीडियो में को लाइक ज़रूर करिएगा। बटर को हम अच्छे से अपने रिफाइंड ऑयल के साथ अच्छे से मेल्ट कर लेंगे। जैसे ही हमारा ऑयल मेल्ट हो जाएगा, हम इसमें हमारा जो हमने लिक्विड बनाया था, लिक्विड पेस्ट बनाया था, वो हम ऐड कर देंगे। इस पेस्ट को हम कंटिन्यूसली चलाते रहेंगे। धीरे धीरे आप देखेंगे कि ये थोड़ा थोड़ा ठीक होना स्टार्ट कर देगा। आप इसे कंटिन्यूसली चलाते रहें। इस स्टेज पर यहाँ मैं बना लूँगा कॉर्नफ्लोर की स्लरी। ये मैंने दो चम्मच के करीब कॉर्नफ्लोर लिया है। इसमें मैं ऐड करूँगा थोड़ा सा पानी।
और एक चम्मच की हेल्प से कॉर्नफ्लोर को पानी में अच्छे से मिक्स कर लूँगा। आपको ये ध्यान रखना है कि जब आप कॉर्नफ्लोर को soup में ऐड करेंगे तो आपका कॉर्न जो soup है वो धीरे धीरे गाढ़ा होना स्टार्ट कर देगा। तो आपको जिस जैसी कंसिस्टेंसी आपके soup की चाहिए उसके अकॉर्डिंग ही आप कॉर्नफ्लावर की क्वांटिटी रखिए। यहाँ मैंने दो चम्मच कॉर्नफ्लावर लिया था, जिसमें मैंने लगभग दो चम्मच ही पानी ऐड किया है और उसको अच्छे से मिक्स करके उसका एक थिन पेस्ट बना लिया है। यहाँ पे मैंने कॉर्नफ्लोर को अपने soup में ऐड कर दिया है और उसे कंटिन्यूसली चलाते रहूँगा। धीरे धीरे जो कॉर्नफ्लोर है वो soup को गाढ़ा कर देगा। यहाँ मैं ऐड कर दूँगा थोड़ा सा नमक, साथ ऐड करूँगा काली मिर्च का पाउडर। काली मिर्च का पाउडर डालना बहुत ज़रूरी है, यही आपके soup को एक अच्छा और डिफरेंट फ्लेवर देगा। नमक डालते समय इस बात का ध्यान रखना है कि नमक आपने स्टार्टिंग में भी टमाटर प्याज को पकाने के लिए डाला था, साथ ही जो आपने बटर ऐड किया है उसमें भी नमक था। इस स्टेज पर मैं यहाँ ऐड कर दूंगा थोड़ा सा tomato केचप। मैंने एक चम्मच के करीब टमाटर केचप लिया है। यह आपके soup को एक बहुत अच्छा टैंगी फ्लेवर देगा और साथ ही थोड़ा सा कलर भी देगा। अगर आप चाहते हैं आपके soup में और ज़्यादा कलर हो तो आप आर्टिफिशियल फूड कलर यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप जब आप टमाटर प्याज का पेस्ट बना रहे थे तो उस टाइम पे चुकंदर का छोटा सा पीस उसमें ऐड कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप, हमारा soup जो है बनकर तैयार है। अब हम इसे सर्व कर सकते हैं। soup को हम गार्निश करेंगे थोड़ी सी क्रीम के साथ और एक धनिया पत्ती के साथ। आपका soup बिल्कुल तैयार है। अब आप इसको टेस्ट कर सकते हैं। वीडियो आपको पसंद आई हो तो रिक्वेस्ट करूंगा कि ये रेसिपी ज़रूर try करें और वीडियो को लाइक एंड शेयर करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।